मेरा नाम है अमन श्रिवास्तो और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कॉंग्निजेबल और नॉन कॉंग्निजेबल ओफेंस है इसमें क्या डिफ्रेंस है ओके सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स स्टार्ट और जो ओफेंस हम लोग ने देखा कि एलीगल एक्ट और क्राइम है जिसके खिलाब आप कंप्लेंट लिखा सकते हैं पुलिस और मैस्टेट में और जो पनिश में पनिशेबल इन नेचर हो और कॉंग्निजेबल ओफेंस को तीन तरह से कैटिग्राइज किया सकता है एक हो गया बेलेबल नॉन बेलेबल दूसरा क्लासिफिकेश बनाऊंगा जिसका जिसमें होगा अंतर हम लोग देखेंगे तो गया जो जो पुलिस ऑफिसर है वह आपको बिना कोड के परमिशन के आपको अरेस्ट कर सकता है यह जनरली ही नियस होता है सीरियस इंदा नेचर होता है और इसके लिए आपको कोई पुलिस को कोई वरेंट नहीं चीए आपको आरेस्ट करने के लिए वो आपको बिना कोड के ऑर्डर के प्लस आपके किलाब इंवेस्टिकेशन शुरू कर सकता है कौन कौन से केस इसके अंदर आएंगे and हीनियस और सिरियस क्राइम आएंगे तभी तभी अलाव होगा पुल और जो फिर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है इस रेगिस्टर ऑनली इन को और जो अन्ट इसेक्शन 154 और क्रिमिनल प्रोसेजर कोड है उसमें पुलीस ऑफिसर बाउंड पुलीस ऑफिस्टर करना ही पड़ेगा जो एफ आपका पुलीस ऑफिसर आपका कहने एफ आई नहीं लॉज करता है और वह जो आप जिसके लिए लिख वह और आता है तो आप उस पुलीस ऑफिसर की क्यांगे कर सकते को क्योंकि उसको उसको करना ही करना है से अंडर सेक्शन 154 और कुछ एकन आलसो कंड़ेक्ट सम्काइंड प्रिलिम्री इंक्वाइरी बिफोर रेस्टिंग फिर जो इस केस में पहले अरेस्ट कर दिया जाता है फिर मजिस्टेट के पास उस आदमी को उस आदमी को पेश किया जाता है इन और किड्नेपिंग यह सब केस्ट यह कॉंगनीजबल ऑफेंस क्या होगा अब तक तो आपको क्लियर होई गया होगा जब को ओफेंस में बिना वारेंट के आरेस्ट किया जासता है तो यह वह उफेंस हो गया जिसमें आपको कोड का परमिशन चाहिए इन्वेस्टिकेशन श केस में क्या होता गाइस पहले क्रिमिनल कंप्लेंट लॉज की जाती है मजिस्टेट के पास और वह पुलिस को फिर डिरेक्शन देता है कि आप इन्वेस्टिकेशन शुरू करो फिर क्या होता है पुलिस जो है वह चार्शिट फाइल करती है विद्दा कोड उसके बाद ट् अब देख सकते हो किसी का पैसा चुराना हो गया या कुछ मारा पीटी थोड़ा बहुत चेंड चीनना यह सब जो होता है नॉन कोगनिजबल एक बाद दिफरेंस देख लेते हैं हम लोग पैसी देख लिया डिफरेंस लेकिन फिर से एक बार रिपिट कर लेते हैं कोगनिज लिए सब्सक्राइब समय कर सकती इनिय स्क्राइब होता है इसमें जो सीरियस वोता है और विक्टिम जो है वो एफिए और में कंपलेंट तुम एस्टेफ इंग नगॉन कंपलेंट 2 उश्य सेटेफ टोटेंट रिफरेंग नहीं कंपलेंट 2 माजे कोगिट सेट एफ of criminal procedure code 1973 यह वाला इवाला इवाला डिफाइब ऑपोलिस officer is bound to register the FIR even without the permission of magistrate. पोलिस officer is not bound to register the FIR or cannot register the affair without the permission of magistrate. व्य इपाल गप्वाल मेधल जो अबेलेबल और नान बेलेबल होता है है इस पर पेल देना है और यह जो हता है ये नॉन कॉग्णीजिबल ये लगभग वह से बेले वाली होता हैं तो यह तक इस वीडियो में आया वह आपको कुस्छ सीकने को मिला होगा को समझ में आया होगा और है वाइब नाइस जे देख ये